सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों को बंद करने की सिफारिश करने का अधिकार संचालक मंडल को। केंद्रीय मंत्रिमंडल की बैठक में लिए गए कई महत्वपूर्ण निर्णय। केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने कहा, फिल्मों के सहनिर्माण के लिए लाएँगे incentive fund scheme. Cannes film समारोह में इंडिया पेवेलियन का केंद्रीय मंत्री ने किया उद्घाटन। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के भेंट मुलाकात अभियान का दूसरा चरण आज से शुरू। पहले दिन कोंटा विधानसभा के गाँवों में पहुंचकर लोगों से की बात। और तकनीकी ज्ञान से अपने पैरों पर खड़े होकर आत्मनिर्भर बन रहे हैं युवा। एमएसएमई मंत्रालय से बढ़ रहे हैं रोजगार के अवसर। नमस्कार, आप देख रहे हैं दूरदर्शन समाचार। मैं हूँ मनीष अहलूवालिया और अब समाचार विस्तार से। आज हुई केंद्रीय मंत्रिमंडल की बैठक में कई महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने होल्डिंग और सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों को बंद करने की प्रक्रिया की सिफारिश करने का अधिकार दे दिया है। इसी तरह मंत्रिमंडल ने महारत्न सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यमों के होल्डिंग और मूल सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों में विनिवेश, हिस्सेदारी की बिक्री के लिए सैद्धांतिक मंजूरी देने के लिए वैकल्पिक तंत्र को अधिकार देने के प्रस्ताव को भी स्वीकृति दे दी है। वहीं केंद्रीय मंत्रिमंडल ने जैव ईंधन 2018 पर राष्ट्रीय नीति में संशोधन को भी मंजूरी दी है। संशोधनों का उद्देश्य जैव ईंधन के उत्पादन के लिए अधिक फीड स्टॉक की अनुमति देना, पेट्रोल में एथेनॉल के 20 प्रतिशत मिश्रण के लक्ष्य को अगले वर्ष 1 अप्रैल तक आगे बढ़ाना और देश में जैव ईंधन के उत्पादन को बढ़ावा देना है। इसके अलावा संशोधन राष्ट्रीय जैव ईंधन समन्वय समिति में नए सदस्यों को शामिल करने और विशिष्ट मामलों में जैव ईंधन के निर्यात की अनुमति देने के लिए भी है। इन संशोधनों से मेक इन इंडिया अभियान का मार्ग प्रशस्त होता है और जिससे जैव ईंधन के उत्पादन बढ़ने के साथ ही पेट्रोलियम उत्पादों के आयात में भी कमी आएगी। बात कर लेते हैं कांस फिल्म फेस्टिवल की। सूचना और प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर के नेतृत्व में अब तक के सबसे बड़े भारतीय प्रतिनिधिमंडल ने कान फिल्म समारोह के उद्घाटन कार्यक्रम में शिरकत की। इस समारोह में भारतीय लोक कला के लिए एक ऐतिहासिक क्षण उस समय आया जब लोक गायक राजस्थान के मामे खान ने रेड कारपेट पर भारतीय प्रतिनिधिमंडल की अगुवाई की। अनुराग ठाकुर ने कान फिल्म समारोह में इंडिया पेवेलियन का उद्घाटन करते हुए कहा कि भारत में विदेशी फिल्मों को प्रोत्साहन दिया जाएगा। उन्होंने फिल्मों के सहनिर्माण के लिए इंसेंटिव फंड स्कीम की घोषणा भी की।
In India, cinema has dwelt hand in hand with sensitive treatment of subjects of social and national importance. While reflecting the values, beliefs and experiences of the Indian people, Indian cinema has also showcased their hopes, dreams and achievements. While being rooted in Indian culture, the Indian film industry has grown to acquire a universal character. And while preserving our age-old stories, the Indian filmmakers are innovating in their art of, art of storytelling through use of technology. The Indian film industry, which produces almost 2,000 films every year, is the world's largest film industry.
और भारतीय सिनेमा की विविधता की अनूठी झलक का प्रदर्शन करते हुए इस कार्यक्रम में भारतीय प्रतिनिधिमंडल में देश भर की फिल्मी हस्तियाँ शामिल हुई। 11 सदस्यों का ये प्रतिनिधिमंडल इस बात का प्रतीक था कि भारत वैश्विक सिनेमा का केंद्र बनने की आकांक्षा रखता है। अनुराग ठाकुर के साथ जिन 10 हस्तियों ने इस समारोह में शिरकत की, उनमें तीन संगीतकार और भारतीय सिनेमा के जाने माने फ़िल्म निर्माता और अभिनेता शामिल थे। प्रतिनिधिमंडल में फ़िल्म अभिनेता नवाजुद्दीन सिद्दीकी और प्रख्यात संगीतकार ए आर रहमान भी शामिल थे। भारत के समकालीन संगीत का प्रतिनिधित्व करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त और ग्रैमी पुरस्कार से सम्मानित रिक्की केज भी इस प्रतिनिधिमंडल का हिस्सा बने। गीतकार और केंद्रीय फ़िल्म प्रमाणन बोर्ड के अध्यक्ष प्रसून जोशी भी भारतीय प्रतिनिधिमंडल में शामिल थे। क्षेत्रीय सिनेमा का प्रतिनिधित्व करने वाली हस्तियों को भी इस प्रतिनिधिमंडल में जगह दी गई, जिनमें अभिनेता और निर्माता आर माधवन और तेलुगु सिनेमा के सुपरस्टार तमन्ना भाटिया और पूजा हेगड़े शामिल थी। इस समारोह में छत्तीसगढ़ की फ़िल्म बैलाडीला का भी प्रदर्शन किया जाने वाला है। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के भेंट मुलाकात अभियान का दूसरा चरण आज से शुरू हो गया। दो जून तक चलने वाले इस भेंट मुलाकात के दूसरे चरण की शुरुआत कोंटा विधानसभा से हुई। निर्धारित दौरा कार्यक्रम के अनुसार मुख्यमंत्री आज सुबह हेलीकॉप्टर से रवाना होकर कोंटा पहुँचे। कोंटा में उन्होंने श्रीराम लिंगेश्वर मंदिर में पूजा अर्चना कर प्रदेश की सुख शांति और समृद्धि की कामना की। इस दौरान उन्होंने चौपाल लगाकर कोंटा विधानसभा के 12 से ज़्यादा गाँवों के दो सौ इक्यानवे हितग्राहियों को वन अधिकार मान्यता प्रमाण पत्र प्रदान किए। मुख्यमंत्री ने आसपास के गाँव के किसानों को पावर स्प्रेयर भी वितरित किए। वहीं उन्होंने 20 तेंदुपत्ता संग्राहकों को तीन लाख चालीस हज़ार रुपए की तेंदुपत्ता संग्रहण राशि वितरित की। छिंदगढ़ में उन्होंने स्वामी आत्मानंद अंग्रेज़ी माध्यम विद्यालय का लोकार्पण किया। साथ ही पाँच करोड़ रुपए की लागत से सौ देवगुड़ियों के जीर्णोद्धार कार्य का भी लोकार्पण किया। उन्होंने इस अवसर पर पुजारियों को धोती कुर्ता और पगड़ी भेंट कर सम्मानित किया।
इस दौरान मुख्यमंत्री ने कई बड़ी घोषणाएँ की, जिनमें उप तहसील जगरगुंडा को तहसील बनाने की घोषणा, उप तहसील दोरनापाल को पूर्ण तहसील का दर्जा देने, कोंटा ब्लॉक के बड़ागांव और जगरगुंडा में विद्युत सब स्टेशन खोलने, एर्राबोर में मिनी स्टेडियम बनाने और दुब्बा कोंटा में खेल मैदान निर्माण करने की घोषणा शामिल है। गौरतलब है कि मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने प्रदेश के सभी 90 विधानसभा क्षेत्रों में भेंट मुलाकात अभियान की शुरुआत की है। भेंट मुलाकात अभियान के पहले चरण में मुख्यमंत्री ने 4 से 11 मई तक सरगुजा अंचल के विधानसभा क्षेत्रों का दौरा किया था। बात कर लेते हैं कोविड की। कोरोना से बचाव के लिए देश में अब तक एक सौ इक्यानवे करोड़ पैंसठ लाख से अधिक कोविड रोधी टीके लगाए जा चुके हैं। इसके साथ ही 12 से 14 वर्ष की आयु वर्ग के लिए 16 मार्च को कोविड टीकाकरण शुरू किया गया था, जिसके तहत अब तक 3 करोड़ 21 लाख से अधिक किशोरों को पहला टीका लगाया जा चुका है। इस समय देश में पंद्रह संक्रमितों का इलाज चल रहा है। पिछले 24 घंटों में कुल दो हज़ार पाँच सौ उनचास रोगियों के स्वस्थ होने के साथ ही संक्रमण से ठीक होने वालों की संख्या चार करोड़ 25 लाख हो गई है। इसी दौरान 1819 नए मामले भी दर्ज किए गए। इसी तरह छत्तीसगढ़ में प्रदेश की औसत पॉजिटिविटी दर शून्य दशमलव शून्य नौ प्रतिशत है। पिछले 24 घंटों में प्रदेश में 4,218 सैंपल्स की जाँच की गई, जिनमें केवल चार व्यक्ति कोरोना संक्रमित पाए गए। कोरोना से बचाव के लिए प्रदेश में अब तक चार करोड़ पांच लाख से अधिक कोविड रोधी टीके लगाए जा चुके हैं, जिनमें से दो करोड़ अठारह लाख से अधिक पहली डोज के रूप में और एक करोड़ बयासी लाख से अधिक दोनों डोज के रूप में लगाए जा चुके हैं। केंद्र सरकार द्वारा शुरू की गई तकनीकी और प्रौद्योगिकी आधारित पाठ्यक्रम शिक्षा का असर अब दिखने लगा है। तकनीकी ज्ञान से अब युवा अपने पैरों पर खड़े होकर आत्मनिर्भर बन रहे हैं और अपने परिवार को सशक्त बना रहे हैं। भारत सरकार के सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्यम एमएसएमई मंत्रालय द्वारा 112 करोड़ की लागत से बने दुर्ग के रसमड़ा औद्योगिक क्षेत्र से छात्र छात्राएँ अब प्रशिक्षित होकर निकल रहे हैं। इस संस्थान में पीएम दक्ष योजना, एमएसएमई मंत्रालय प्रायोजित प्रशिक्षण, इंटर्नशिप प्रशिक्षण और डिप्लोमा पाठ्यक्रम चलाए जा रहे हैं। पिछले साल छियासठ छात्र छात्राएँ यहां से प्रशिक्षण लेकर देश के बड़े औद्योगिक संस्थानों जैसे कि Tata electronics, Evertech limited, Jindal steel और पावर लिमिटेड, शिवालिक इंजीनियरिंग जैसी जगहों पर नौकरी पाने में सफल हुए। एमएसएमई तकनीक संस्थान दुर्ग के उप महाप्रबंधक रितेश कुमार टांडेकर ने बताया कि केंद्र सरकार के एमएसएमई मंत्रालय द्वारा चिन्हांकित पाठ्यक्रमों का यहां संचालन किया जा रहा है, जिसके माध्यम से प्रशिक्षित होकर छात्र छात्राएँ औद्योगिक संस्थानों में आसानी से नौकरी पा रहे हैं।
संस्थान में एक दिन में या फिर एक महीने में तकरीबन 500 से 600 बच्चों को प्रशिक्षण देने की व्यवस्था है। और यहाँ पे जो आने वाला जो संसाधन है, जो खासकर प्रशिक्षण संसाधन है, वो धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है। काफ़ी सारे लैब्स यहाँ पे डेवलप हो रही हैं और एस्टेब्लिश हो रही हैं। और पिछले विगत तीन वर्षों से हम तकरीबन साढ़े तीन हज़ार से ज़्यादा छात्रों, छात्र व छात्राओं को हर वर्ष जो है प्रशिक्षण देते आए हैं। भारत सरकार का ये जो संस्थान है 25 एकड़ के क्षेत्र में ये बन रहा है। यहाँ पर ट्रेनिंग ब्लॉक के अलावा यहाँ पे प्रोडक्शन ब्लॉक है, जो कि खासकर एमएसएमई उद्योगों को प्रोडक्शन सपोर्ट से रिलेटेड यहाँ पे state of the art machineries बाहर से आई हुई मशीनें यहाँ पे लगाई गई हैं। इसके लिए यहाँ, इसके अलावा यहाँ पे एडमिन ब्लॉक है। साथ ही साथ यहाँ पे बच्चों को खाने पीने की सुविधाओं को कैटर करने के लिए यहाँ पे 300 सीटर का एक एक कैफेटेरिया यहाँ पे उपलब्ध है। साथ ही साथ बच्चों के लिए यहाँ पे छात्र व छात्राओं के लिए अलग से छात्रावास सुविधा उपलब्ध है।
दूसरी ओर प्रशिक्षण प्राप्त कर रहे छात्र छात्राओं का कहना है कि यहाँ पर उन्हें अलग-अलग विषयों की तकनीकी जानकारी मिल रही है और यहाँ से प्रशिक्षण लेने के बाद रोजगार के अवसर भी बढ़ जाते हैं।
वन मंथ का कोर्स कम से कम के लिए और अधिक से अधिक के लिए चार साल का कोर्स है। तो हम लोग, मैं अभी फ़िलहाल सिक्स मंथ का कोर्स कर रहा हूँ सी एन सी टर्निंग से ट्रिपल सी टी। तो अभी वहाँ पर कोर्स करने पे triple C T C N C turning सीखा है फिर अभी उसके बाद हमारा ओ जी टी पीरियड चलेगा। तो कंटिन्यू हमारा सिक्स मंथ तक ओ जी टी पीरियड में सभी मशीन हम लोग एक बार चला सकते हैं।
यहाँ पे हम पे मशीनिंग में फेसिंग करना, मिलिंग मशीन में आगे गियर कटिंग करने के लिए, इंडक्शन करने के लिए स्पर गियर, बेवल गियर वगैरह हो गया। ग्राइंडिंग में सरफेस ग्राइंडिंग कर रहे हैं हम, सिलेंड्रिकल ग्राइंडिंग है, लेथ मशीन अभी आ गई है तो उसमें भी हम लोग फेसिंग, टर्निंग, पार्टिंग ऑफ, जितने भी लेथ मशीन से रिलेटेड वर्क है, चाहे वो थ्रेड कटिंग हो, ये सारे वर्क जो है हमको यहाँ सिखाया जाएगा। और अभी तो फिलहाल यहाँ मिलिंग मशीन में मैं इंडक्शन सीखी हूँ, फेसिंग, बोरिंग, ड्रिलिंग, इस आदि वर्क सीखी हूँ।
उल्लेखनीय है कि प्रौद्योगिकी में हो रही प्रगति और उद्योगों में लगने वाले कुशल श्रम शक्ति की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए संस्थान में पिछले दो वर्षों से टूल और डाई निर्माण और मैक्ट्रॉनिक्स के डिप्लोमा पाठ्यक्रम भी अब शुरू कर दिए गए हैं और अभी तक लगभग 3500 छात्र छात्राओं ने इन प्रशिक्षण कार्यक्रमों का लाभ भी लिया है। भारत सरकार के भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण रायपुर सर्किल द्वारा मल्हार के भीम कीचक मंदिर परिसर में विश्व संग्रहालय दिवस पर विविध प्रकार के कार्यक्रमों का आयोजन किया गया। कार्यक्रम के मुख्य अतिथि राष्ट्रीय सेवा योजना के राज्य अधिकारी डॉक्टर समरेंद्र सिंह रहे। इस दौरान लोगों में जागरूकता निर्माण के लिए भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण और एनएसएस के अधिकारियों द्वारा हेरिटेज वॉक किया गया।
भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण की अधीक्षण पुरातत्वविद डॉक्टर करबी साहा ने बताया कि भारत सरकार के संस्कृति मंत्रालय द्वारा लोगों को संग्रहालय के प्रति जागरूक करने की दृष्टि से पूरे देश में जगह-जगह जागरूकता कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं। डॉक्टर समरेंद्र सिंह ने कहा कि ये जागरूकता कार्यक्रम लोगों में जागरूकता प्रसार के लिए बहुत महत्वपूर्ण साबित होगा। इस दिशा में एनएसएस के वॉलंटियर्स भी तत्परता से कार्य करेंगे। बिलासपुर के अटल बिहारी वाजपेयी विश्वविद्यालय के कार्यक्रम समन्वयक प्रोफेसर मनोज सिन्हा ने कहा कि ऐसे कार्यक्रम लोगों को अपनी धरोहरों के प्रति जागरूक करते हैं। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के सहायक पुरातत्वविद डॉक्टर नित्यानंद ने लोगों को मल्हार की धरोहरों की जानकारी दी। उन्होंने विश्व संग्रहालय दिवस के उद्देश्य पर प्रकाश डालते हुए कहा कि भारत में संग्रहालय निर्माण की प्रक्रिया अंग्रेजों के काल में शुरू हुई थी। कार्यक्रम में अकतराम सिन्हा, ओम प्रकाश पांडे, राजेश पांडे और एनएसएस के कार्यक्रम अधिकारी करुणेश नापित और पूरण सिंह ठाकुर समेत अन्य गणमान्य नागरिक भी उपस्थित रहे। और बुलेटिन के अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों को बंद करने की सिफारिश करने का अधिकार संचालक मंडल को केंद्रीय मंत्रिमंडल की बैठक में लिए गए कई महत्वपूर्ण निर्णय। केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने कहा, फिल्मों के सह निर्माण के लिए लाएँगे incentive fund scheme. Cannes film समारोह में इंडिया पेवेलियन का केंद्रीय मंत्री ने किया उद्घाटन। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के भेंट मुलाकात अभियान का दूसरा चरण आज से शुरू। पहले दिन कोंटा विधानसभा के गाँव में पहुंचकर लोगों से की बात। और तकनीकी ज्ञान से अपने पैरों पर खड़े होकर आत्मनिर्भर बन रहे हैं युवा। एमएसएमई मंत्रालय से बढ़ रहे हैं रोजगार के अवसर। और इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।